Good morning. Today is 1st November 2016 and we are going to discuss the articles of The Hindu. First article of discussion is related to the cross border ceasefire violations. हुआ क्या था? 2003 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। इससे पहले बहुत ज़्यादा फायरिंग हो रही थी, पार्लियामेंट अटैक के बाद में एक माहौल गरमाया हुआ था, तो बॉर्डर पर बहुत ज़्यादा फायरिंग हो रही थी दोनों में, इंडिया भी कर रहा था और पाकिस्तान भी कर रहा था। तो इसको विराम मिला 2003 में, तब जबकि दोनों देशों ने एक, एक सीज फायर एग्रीमेंट साइन किया कि हम आगे से बॉर्डर पे फायरिंग नहीं करेंगे। लेकिन समय समय पर इस जो एग्रीमेंट का उल्लंघन होता रहता है, लेकिन पिछले दिनों इस इंसिडेंस में काफ़ी उछाल आया है। देखिए, आप देख सकते हैं 2012, 11, 10 में कितने कितने इंसिडेंट्स, 93, 51 और 44, आगे भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए, अब 2003 के बाद में हुआ क्या, जब वहाँ पे सीज फायर एग्रीमेंट साइन हो गया था तो एक लेवल के बाद में बॉर्डर में पीस स्थापित हो गई, यानी थोड़े बहुत छिटपुट घटनाएँ होती थी, लेकिन एक लेवल तक वहाँ पे पीस इस्टेब्लिश हो गई थी। और जो हमारे, देखिए इंडिया और पाकिस्तान में क्या डिफरेंस है, जो पाकिस्तान का बॉर्डर एरियाज है वहाँ पे इतने ज़्यादा लोग नहीं रहते, वहाँ पर पॉपुलेशन कम है, यानी पाक के एरियाज़ में पॉपुलेशन कम है और इंडिया के एरियाज़ में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। इंडिया का एरिया ज़्यादा पॉपुलेटेड है, यानी जब भी क्रॉस बॉर्डर फायरिंग होती है तो इंडिया पे ज़्यादा प्रेशर रहता है, इंडिया को ज़्यादा नुकसान होता है क्योंकि इंडिया का ज़्यादा एरिया पॉपुलेटेड है। और 2003 के एग्रीमेंट के बाद में तो वहाँ शांति हुई थी, इसलिए दूर तक यानी बॉर्डर तक, फेंसेस तक भी फार्मिंग यानी खेती करने लग गए थे किसान लोग वहाँ पर। लेकिन अब यूरी अटैक के बाद में, यूरी अटैक के बाद में सिचुएशन और ज़्यादा गंभीर हो गई है और ये सीज फायर वायलेशंस में एक, एक एकदम से उछाल देखने को मिल रहा है। और अभी जो हमारे ऑफिसर्स हैं यानी आर्म्ड फोर्सेज हैं, उनको भी एक फ्री हैंड दे दिया गया है इंडिया ने भी कि आप रिटालिएट करिए, मुंह तोड़ जवाब दीजिए अगर कुछ वायलेशंस होता है पाकिस्तान की तरफ से। ये देखिए दोबारा से इंसिडेंट्स एक तरह से 2014 में 430 और 15 में थोड़ा पुराना डेटा है अभी। यूरी अटैक के बाद में एकदम से यहाँ पे उछाल देखने को मिल रहा है। और पिछले दिनों अभी एक मनदीप नाम के हमारा सोल्जर शहीद हुआ था जिसकी बॉडी म्यूटिलेटेड कर दी थी टेररिस्ट और पाक की आर्म्ड फोर्सेस ने। तो इससे हमारे देश में एक गुस्सा देखने को मिल रहा है। और जवाबी कार्रवाई में हमने भी उनके चार पोस्ट को डिमोलिश कर दिया। और देखिए सीज फायर जो वायलेशंस होती हैं उसकी गंभीरता को इसी से लिया जा सकता है कि 120 mm और 82 mm के मोर्टार दागे जा रहे हैं, बहुत ही हैवी होते हैं ये लोग और काफ़ी कैजुअलिटीज इससे हो सकती हैं। और अभी ज़्यादा फायरिंग होती है वो 192 किलोमीटर के इंटरनेशनल बॉर्डर पर देखने को मिल रही है, ये भी एक गंभीर विषय है। अब देखिए इंटरनेशनल बॉर्डर और इसमें डिफरेंस क्या होता है। जो एलओसी होती है, देखिए थोड़ा सा हम इसमें देख लेते हैं। जो इंटरनेशनल बॉर्डर वो होता है जो दोनों देशों ने मान लिया कि यही हमारे के देशों के बीच में बॉर्डर लाइन है, और इंटरनेशनल कंट्रीज और इंटरनेशनल भी ये लीगल है। जैसे हमारा इंटरनेशनल बॉर्डर म्यांमार के साथ में, बांग्लादेश के साथ में, भूटान के साथ में, पाक और पाकिस्तान के साथ में भी कुछ एरियाज, पाकिस्तान के साथ में कुछ एरियाज में डिस्प्यूट है, जैसे जम्मू एंड कश्मीर का ऊपर का एरिया है एलओसी, जहाँ पे डिस्प्यूट है, देखिए सिंपल सी बात है, जहाँ पे डिस्प्यूट है उसको एलओसी कह देते हैं कि वर्किंग लाइन है अभी। फ़िलहाल डिस्प्यूट है तो आप इसी इसी को मान लीजिए। और डिफेक्टो बॉर्डर है, क्योंकि वहाँ उनकी फोर्सेज होंगी या हमारी फोर्सेज होंगी तो बीच की लाइन होगी, वो डिफेक्टो बॉर्डर हो जाएगी। यानी अभी जब तक डिस्प्यूट नहीं होता तब तक यही बॉर्डर है। इसको कहते हैं लाइन ऑफ़ कंट्रोल। और ये जो इंटरनेशनल बॉर्डर होता है, इसको दोनों देश मानते हैं। इसको कहते हैं कि हाँ भाई यही बॉर्डर है, फाइनल बॉर्डर यही है, इस पर कोई डिस्प्यूट नहीं है। और इंटरनेशनली भी ये मान्य होता है और लीगल होता है। यह डिफरेंस है इंटरनेशनल बॉर्डर और एलओसी के बीच में। अब देखिए, यहाँ पर ऊपर देख लीजिए, ये एलओसी है। यहाँ पर पाकिस्तान कहता है कि हमारा एरिया ज़्यादा है और हमारा एरिया तो डेफिनेटली पूरा हमारा क्लेम है ही इस पर। तो इस हिसाब से ये पूरा का पूरा रहता है। अब देखिए, अब गंभीर इशू ये है कि पहले तो देखिए एलओसी पर होती थी क्रॉस बॉर्डर फायरिंग, अब ये आईबी पर भी करने लगे हैं पाकिस्तान वाले। तो आईबी पर तो पहले था यहाँ शांति है, तो यहाँ पे तो बहुत नज़दीक तक लोग रहते हैं, क्योंकि उनको लगता था या यह यहाँ तो फायरिंग नहीं होगी क्योंकि इंटरनेशनली एडमिटेड बॉर्डर है। लेकिन अब पाकिस्तान वाले लोग वहाँ भी करते हैं। तो ये वही बात जो हमने डिस्कस किया, इंडिया पर ज़्यादा प्रेशर रहता है और पीस जब से ये होने स्टार्ट हुआ तो वहाँ की पीस पूरी की पूरी डिमोलिश हो गई है, यानी इंस्टेबिलिटी आ गई है। और पंजाब सरकार ने, आपने देखा होगा कि सर्जिकल स्ट्राइक्स के बाद में ऑर्डर दिया था कि जो बॉर्डर में रहने वाले लोग हैं उनको इवैक्यूएट किया जाए, क्योंकि अभी फायरिंग का खतरा रहता है जब भी ऐसे इस तरह का कुछ आ, इंडिया आ, करता है। सोल्यूशन क्या निकलता है? देखिए सोल्यूशन तो इसका पॉलिटिकल सोल्यूशन निकलेगा और एक लेवल के बाद में इंडिया को इसका सोल्यूशन निकालना होगा और पाकिस्तान को भी इसका सोल्यूशन निकालना होगा, क्योंकि दोनों देशों के लोगों का इससे नुकसान होता है और आर्म्ड फोर्सेस का भी नुकसान होता है। अभी तक तो देखिए कोई भी किसी भी देश के दोनों देशों में किसी के पॉलिटिकल लीडर ने कोई कदम नहीं उठाए हैं इसके सोल्यूशन निकालने के लिए, और लेकिन जल्द से जल्द सोल्यूशन निकालना पड़ेगा ताकि कैजुअलिटीज़ आने वाले टाइम में कम से कम हों। जो अगला आर्टिकल है, देखिए ये आर्टिकल जो है ये तो स्पेन के इंटरनल पॉलिटिक्स के बारे में है, तो ये आर्टिकल तो नहीं डिस्कस करने लायक। ये आर्टिकल है ये आर्म्ड सेल के बारे में है, इंडिया कैसे अपने आर्म्ड सेल को यानी हथियारों की सेल को बढ़ा सकता है, और इवन पाकि थोड़ा बहुत पाकिस्तान के हालात की भी चर्चा इसमें की गई है। तो पूरा आर्टिकल इसको डिस्कस कर लेते हैं। इंडिया अफगानिस्तान रिलेशंस, लेकिन फोकस है इसका आर्म सेल पर, हथियारों की बिक्री पर। देखिए पिछले कुछ समय से आपको पता होगा अफगानिस्तान का वार चल रहा है तालिबान के साथ में। तालिबान ज़्यादा से ज़्यादा एरिया कैप्चर करना चाहता है और अफगानिस्तान पर कब्जा जमाना चाहता है। इसी कड़ी में 2013 में हामिद करजई, जो उस टाइम पर पाकिस्तान के राष्ट्रपति थे, उन्होंने इंडिया से कहा कि आप हमें हथियार दीजिए। तो इंडिया ने उस टाइम पर तो कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया नहीं हथियारों को देने में। और आते आते, क्योंकि देखिए इंडिया को हमेशा खतरा रहता है, इंडिया को रहता है कि अगर हमने अफगानिस्तान को हथियार दिए तो इससे दो तीन नुकसान होंगे। पहला नुकसान तो डेफिनेटली ये होगा कि पाकिस्तान प्रोवोकेट हो जाएगा, कि पाकिस्तान को लगेगा कि इंडिया अफगानिस्तान को हथियारों को देकर वहाँ पर अपनी जड़ें जमाना चाहता है, तो हम पाकिस्तान के साथ टेंशन एक लेवल के साथ बढ़ाना नहीं चाहते एक लेवल के बाद में। दूसरा रीज़न ये था कि हमको ये भी डर लगता है कि अगर हम अफ़गानिस्तान को हथियार देते हैं तो कल को वही हथियार अगर तालिबान की सत्ता वहाँ पर आ गई तो वही हथियार इंडिया, जो कश्मीर है इंडिया वाला, वहाँ पर अफ़गानिस्तान के मिलिटेंट्स या फिर पाकिस्तान मिलिटेंट्स यूज़ करेंगे। ऐसा हुआ भी था। 1990s में इंडिया के हथियारों को इंडिया के खिलाफ ही यूज़ किया गया था तो इसलिए इंडिया अफ़गानिस्तान को हथियार देने में हिचकिचाता है। उसके बाद में 2014 में क्या हुआ, उसके बाद इंडिया ने रशिया से कहा कि आप थोड़े बहुत हथियार दीजिए अफ़गानिस्तान को। और उस टाइम नाटो में और रशिया में भी एक एक छोटा सा एग्रीमेंट हुआ था कि आप अफ़गानिस्तान के हथियारों की जो कमी है उसको पूरा कीजिए। उसके बाद में अब क्या हुआ, अब जो तालिबान के साथ में पीस टास्क चल रही थी वो ध्वस्त हो गई हैं, यानी वो ख़त्म हो गई हैं। और अब तो उनको और ज़्यादा हथियारों की ज़रूरत है क्योंकि तालिबान तो ज़्यादा से ज़्यादा एरिया कैप्चर कर रहा है वहाँ पर। आप देख लीजिए, तालिबान एक लेवल के बाद में वहाँ अटैक बढ़ाता जा रहा है और लगातार अटैक हो रहे हैं तालिबान में। और पिछले दिनों एक कुंज इलाके पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया था तालिबान ने। यानी आप कह सकते हैं कि जो इस्लामिक स्टेट है वो तो उनका एरिया श्रिंक हो रहा है, लेकिन तालिबान का एरिया अफ़गानिस्तान में बढ़ रहा है। तो इसके बाद में क्या हुआ, अब देखिए जब ज़्यादा से ज़्यादा एरिया तालिबान कैप्चर कर रहा है अफ़गानिस्तान में, तो 2015 में 2015 में तीन ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर्स इंडिया ने अफ़गानिस्तान को दिए। तो उसके बाद में 15-16 में और भी अटैक हेलीकॉप्टर्स जो इंडिया ने अफ़गानिस्तान को दिए। और न्यूज़ ये भी है कि अब इंडिया अफ़गानिस्तान को और ज़्यादा आर्टिलरी सपोर्ट और ट्रक्स, ये छोटे मोटी चीज़ें देने वाला है। तो एक लेवल से इंडिया का इंटरेस्ट अब ज़्यादा है अफ़गानिस्तान को हथियार देने में, यानी जो हेजिटेशन है उसको इंडिया पीछे छोड़ रहा है। और उन्होंने अब मांगे हैं B M P tank. B M P tanks Russian made tanks और काफ़ी वर्सेटाइल होते हैं, काफ़ी पावरफुल टैंक्स ये होते हैं। अब अफगानिस्तान इन टैंक्स की मांग कर रहा है इंडिया से। जैसा हमने डिस्कस किया, अब सिचुएशन अफगानिस्तान में और भी ज़्यादा ख़राब होती जा रही है, यानी तालिबान ज़्यादा से ज़्यादा एरिया को कब्जा करता जा रहा है। और यह तब कि तब कि जब nine nine thousand U S A जो ट्रूप्स वो अभी भी वहाँ मौजूद हैं, यानी अगर वो वहाँ से चली गई तो सिचुएशन और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। और तालिबान ने जो एरिया अभी तक कैप्चर कर रखा है वो 2001 के बाद में अभी तक का हाईएस्ट एरिया कैप्चर कर रखा है अफगानिस्तान के अंदर में। तो सिचुएशन तो डेफिनेटली वहाँ पे ग्रेव है, हथियारों को ज़रूरत उनको है, इसमें तो कोई भी डाउट नहीं है। और अब देखिए वहाँ पे जो तालिबान ज़्यादा से ज़्यादा एरिया कैप्चर कर रहा है वो पॉलिटिकल फेलियर है। पॉलिटिकल फेलियर कैसे है और लीडरशिप वहाँ पे कुछ भी नहीं है। देखिए जो यूएस के जनरल है जॉनसन, वो कहते हैं कि दूर आर्म्ड पोस्ट पे, यानी जो उनके दूर दराज के इलाके हैं वहाँ पे पोस्ट है आर्मी की, वहाँ पे जो यंग ऑफिसर्स तैनात हैं उनको तो खाने के लिए खाना नहीं मिलता, हथियार नहीं मिलते, तो वो कैसे लड़ेंगे तालिबान से। तो वहाँ पे सिचुएशन थोड़ी ग्रेव है। यंग ऑफिसर्स वहाँ पे मर रहे हैं, लेकिन जो बड़े वहाँ पे अधिकारी हैं या फिर पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो इस तरफ कुछ भी ध्यान नहीं दे रहे हैं।
और पूरा का पूरा कंट्री है वो एथिक जो एथनिकली डिवाइडेड है, वहाँ पाश्तून, तजाक्स, उज्बेक्स, काफ़ी तरह के एथनिसिटी वहाँ पर है। और पिछले दिनों वाइस प्रेसिडेंट ने घनी पर आरोप लगाया, घनी वहाँ के प्रेसिडेंट है, यानी वाइस प्रेसिडेंट ने प्रेसिडेंट घनी पर आरोप लगाया जो कि एक पाश्तून है कि आप पाश्तून्स को ज़्यादा अपीज कर रहे हो, यानी आप जो भी कदम उठा रहे हो वो पाश्तून्स के लिए उठा रहे हो और बाकी बाकी कम्युनिटीज़ के लिए नहीं उठा रहे, आप सिर्फ अपनी पॉलिटिकल कंस्टिट्यूएंसी को सर्व कर रहे हो। तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा हथियार चाहिए, चाहे वो किसी भी कंट्री से आए, चाहे वो रशिया से आए या चाइना से आए या फिर इंडिया से आए या फिर यूएसए से आए, उनको तालिबान से लड़ने के लिए हथियार चाहिए, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। देखिए, अब इंडिया अगर अफगानिस्तान को हथियार देगा तो उसके दो तीन पर्पज़ सर्व होंगे। एक तो डेफिनेटली अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी रहेगी, डेमोक्रेटिकली जो अभी इलेक्टेड सत्ता है वही रहेगी। अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी रहती है तो इंडिया, उसका फ़ायदा इंडिया को भी मिलता है। और एक अगर यही डेमोक्रेटिकली जो इलेक्टेड सत्ता रहेगी तो पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस भी वहाँ पर एक लेवल तक सीमित ही रहेगा और ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं रहेगा। और जो तीसरा है, अब देखिए पिछले दिनों क्या हुआ था, पिछले दिनों एक पीस प्रोसेस साइन स्टार्ट हुई थी, अफगानिस्तान पीस प्रोसेस। इसमें चार कंट्रीज थे, Pakistan, Afghanistan, United States, China, और दूर दूर तक इसमें इंडिया का नाम नहीं था। तो एक लेवल के बाद में इंडिया का इन्फ्लुएंस वहाँ पे कम हो रहा था, तो अगर इंडिया अब हथियार देगा तो एक पिवट बैक स्टार्ट हो जाएगा, यानी दोबारा से इंडिया का रोल स्टार्ट हो जाएगा अफगानिस्तान के अंदर। हमारे फॉर्मर जो पीएम थे मनमोहन सिंह, उन्होंने भी कहा कि India is well positioned as net security provider. देखिए, नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर तो ये तो कहने की बात है, अभी तक तो इंडिया का ज़्यादा जो रुझान रहा है, इंडिया का ज़्यादा रुझान सॉफ्ट पावर, जैसे कि ये जो डिजास्टर वगैरह होते हैं, डिजास्टर वगैरह होते हैं तो उनमें सहायता देने का, यानी इस पूरे रीजन में जब भी कोई, जैसे नेपाल में अर्थक्वेक आया था तो India was the first to reach there. So whenever this kind of disaster happens, India shows its soft power. यही अभी तक इंडिया का रोल रहा है। और हथियारों को बेचने से देखिए कई तरह के फ़ायदे होंगे। हथियारों को बेचने से सबसे पहले तो रेवेन्यू आएगा, यानी बचत होगी। दूसरा, टाइज और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे, यानी जिस भी देश को हम हथियार देते हैं तो उनके साथ में रिश्ते और ज़्यादा, संबंध और ज़्यादा मजबूत होते हैं। एक बैलेंस ऑफ पावर अपने हिसाब से हम टर्न कर सकते हैं, यानी अब अफगानिस्तान को हम हथियार दे रहे हैं तो बैलेंस ऑफ पावर अपने हिसाब से टर्न करेंगे, यानी तालिबान को हरा देंगे वो अगर हथियार दिए जाएंगे अफगानिस्तान को अंदर में, यानी स्ट्रेटेजिक फ़ायदा भी इसका होता है। तो इस तरह के फ़ायदे यहाँ पे होते हैं। उसके बाद देखिए, इसके डेफिनेटली डिसएडवांटेज भी हैं। डिसएडवांटेज किस हिसाब से हैं, देखिए अगर अब हम हथियार दे रहे हैं अफगानिस्तान के रेजीम को, कल को वहाँ अगर तालिबान सत्ता में आ गया, तो तालिबान अगर सत्ता में आ जाता है तो वो डेफिनेटली इंडिया के खिलाफ होगा, यानी हथियारों को देना के डिसएडवांटेज भी हैं, यानी हार्मफुल भी हो सकता है, क्योंकि कल को रेजीम चेंज हो जाए या फिर कुछ और सिचुएशन आ जाए तो बाद में वो बदला तो लेंगे ना, ऐसा तो है नहीं वो चुपचाप बैठेंगे। अब जिन जिन देशों ने हथियार देंगे, अब कल को तालिबान सत्ता में आ गया तो ऐसा तो है नहीं वो यूएस और इनके साथ में फ्रेंडली रिलेशंस इस्टेब्लिश कर लेंगे। देखिए, होने को तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन एक लेवल से अंदेशा तो हमेशा रहता है रिश्ते खराब होने का।
अब जो इंडिया की आर्म सेल्स है, पिछले दिनों में इंक्रीज होती जा रही है, आपने देखा होगा। हम, हमारे हथियार अब धीरे धीरे बेचने लगे हैं। काफ़ी देशों को हम अपने हथियार बेच रहे हैं और छोटे मोटे हथियार देखिए, अपने जो आसपास के पड़ोसी देश हैं, म्यांमार, अफ़गानिस्तान और नेपाल, भूटान, इन सबको हम थोड़े थोड़े छोटे हथियार दे रहे हैं। और 500 बिलियन की हमने एक 500 बिलियन मिलियन डॉलर की एक क्रेडिट लाइन वियतनाम को दी थी। वियतनाम देखिए, चाइना का पड़ोसी देश है। चाइना हमारे दुश्मन देश, पड़ोसी देश पाकिस्तान की हेल्प करता है। हम उनके चाइना के पड़ोसी दुश्मन देश वियतनाम की हेल्प करते हैं, यानी जैसे को तैसा। अब जो ओशियन के, जो इंडियन ओशियन के छोटे मोटे आइलैंड्स कंट्रीज़ हैं, जैसे सेशल्स, मालदीव्स और मॉरिशस, इनको भी हम टाइम टू टाइम जो ये बोट्स हैं, पेट्रोलिंग बोट्स और वेसल्स, इनको भी हम देते रहते हैं एयरक्राफ्ट वगैरह, ताकि ये जो पायरेसी होती है और अपनी सिक्योरिटी को सिक्योर कर सकें और पायरेसी को कंट्रोल कर सकें ये अपने एरिया के अंदर में। और जो इसके बेनिफिशरीज रहे हैं, हमारे जो हथियारों को लेने में बेनिफिशरीज बहुत से कंट्रीज रहे हैं, सार्क के ऑलमोस्ट सारे कंट्री, ऑफकोर्स पाकिस्तान को छोड़ के, यानी सार्क माइनस पाकिस्तान ऑलमोस्ट सभी देशों को हमने हथियार बेचे हैं। अब इसके बाद में देखिए <clears throat> क्या आता है, 1970 में तो देखिए हम काफ़ी तरह की ट्रेनिंग और आर्म्स पहले देते थे, अफ्रीका में भी देते थे और साउथ एशिया में देते थे, लेकिन एक लेवल के बाद में हमने इसको धीरे धीरे कम कर दिया। और 1970 में तो वो हम जो एपार्थाइड मूवमेंट थी या फिर जो उनकी फ्रीडम मूवमेंट चल रही थी उसमें भी हम सहयोग करते थे। अब क्या है, अब ब्रह्मोस मिसाइल बेचने की बात हो रही है, काफ़ी कंट्रीज़ को हम इससे बेचेंगे और इंडिया और रशिया ने मिलकर ये ब्रह्मोस मिसाइल बनाई है और इसको अभी बेचने के लिए बातचीत चल रही है किन किन कंट्रीज से, वियतनाम से, Indonesia, Saudi Arabia, Thailand, Philippines, इन इन देशों को बेचने की बात हो रही है। इसके अलावा हम जो इंडिजिनियस मेड तेजस एयरक्राफ्ट है, लाइट में लाइटली जो है बहुत हल्का है और फोर्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट है, इसको भी हम बेचेंगे। तो इस तरह से हम अपने हथियारों की सेल को बढ़ाते जा रहे हैं, जो कि एक अच्छी चीज़ है। इससे रिलेटेड ये पूरा का पूरा आर्टिकल था। अगला आर्टिकल कोई खास आर्टिकल नहीं है। देखिए ये आर्टिकल है सेकंड पेज पे और साइड में ये आर्टिकल है, इंडियन एयरफोर्स से रिलेटेड आर्टिकल है, लेकिन कुछ खास पॉइंट्स इसमें है नहीं। ये आर्टिकल जो है पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स से रिलेटेड आर्टिकल है, तो ये हमारे पेपर में काम नहीं आएगा। देखिए ये आर्टिकल आ, हमने थोड़ा बहुत तो डिस्कस कर ही लिया था कि अफगानिस्तान में इमरान खान जो पीटीआई पार्टी के हैं वो एक प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं नवाज शरीफ के खिलाफ में। क्यों? क्योंकि वो उन्होंने एलिगेशंस लगाए हैं कि पनामा पेपर में नवाज शरीफ ने करप्शन किया है। तो ये पूरा आर्टिकल है, कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे हिसाब पेपर के हिसाब से इंपॉर्टेंट नहीं है। तो अब देखिए सर्जिकल स्ट्राइक्स हुए।
सर्जिकल स्ट्राइक्स में पूरे के पूरे ऑपरेशंस थे वो आर्मी ने किए यहाँ पे, लेकिन इंडियन एयरफोर्स भी तो उस सर्जिकल स्ट्राइक्स के दौरान स्टैंड बाय पे थे। यानी थोड़ी भी सिचुएशन आर्मी के हाथ से बाहर जाती है तो हमारी जो एयरफोर्स थी वो सिचुएशन को संभालेगी, ऐसा कहा जा रहा है। और इंडियन एयरफोर्स का जो एनुअल डे था वो आठ अक्टूबर को था और एटी फोर्थ एनिवर्सरी इस साल इंडियन एयरफोर्स ने मनाई। और देखिए बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे गए उस टाइम पे और ये कहा गया कि इंडियन एयरफोर्स जो है वो कैपेबल नहीं है और उनके पास में प्रॉपर आर्म्स नहीं है, उनके पास में प्रिसाइज स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटी भी नहीं है। बहुत तरह की बातें उस टाइम पर निकल कर आई। देखिए ये तो सच है कि हमें इंडियन एयरफोर्स को अपनी कैपेबिलिटी इंक्रीज करने की ज़रूरत है और ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने की ज़रूरत है। और देखिए फ़िलहाल पिछले दिनों आर्म्ड फोर्सेस का यूज़ बढ़ता जा रहा है। जब भी डिप्लोमेसी फेल होती है, यानी आमतौर पर हमारे रिलेशंस दूसरे देशों से हैंडल करते हैं हम डिप्लोमेसी के तहत में, लेकिन जब भी डिप्लोमेसी यूज़ होती है तो आर्म्ड फोर्सेस उस चीज़ को संभालती हैं। और उस रोल में इंडियन एयरफोर्स कैसे बैठती है, यानी आर्म्ड फोर्सेस के रोल के अंदर में इंडियन एयरफोर्स कैसे बैठती है, वो तो सबको पता ही है। आजकल हो क्या रहा है, इंडियन एयरफोर्स की ज़रूरतें हैं, मतलब एयरफोर्स की, इंडियन एयरफोर्स छोड़िए, किसी भी वार में किसी भी कंट्री के लिए एयरफोर्स की यूज ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि देखिए एक तो सबसे पहले इनका रिएक्शन टाइम बहुत कम होता है, बहुत कम टाइम में और प्रिसाइजली स्ट्राइक ये एयर फोर्सेस कर सकते हैं। और अब तो देखिए हमारे ने, नेबर के जो एनिमीज हैं, इवन चाइना और पाकिस्तान, इनके साथ में हमारे रिलेशंस हमेशा से अच्छे नहीं रहते हैं। तो ये भी अपनी कैपेबिलिटी, चाइना देखिए अपनी एयरफोर्स की कैपेबिलिटी कितना बढ़ाता जा रहा है, तो इंडिया को भी अपनी एयरफोर्स की कैपेबिलिटी बना बढ़ानी चाहिए। क्योंकि देखिए एयरफोर्स जो होती है वो एक तरह से दोनों हार्ड पावर भी प्रोजेक्ट करती है, सॉफ्ट पावर भी प्रोजेक्ट करती है। हार्ड पावर तो आपको पता ही होगा वार में काम आती है। सॉफ्ट पावर देखिए जब भी कोई डिजास्टर आती है या किसी तरह की भी कोई विपत्ति आती है दूसरे देशों की, वहाँ भी अगर हम उनको सहायता प्रोवाइड करते हैं तो हम एयरफोर्स से ही प्रोवाइड करते हैं। आप देख लीजिए मालदीव में क्या हुआ, मालदीव में उनका जो एक, मालदीव एक आइलैंड कंट्री है, तो वहाँ पे ना उनका जो फ्रेश वाटर प्रोड्यूस करता है वो उनका प्लांट में आग लग गई थी, तो इंडिया ने झट से अपना सुपर हरक्यूलिस जो एयरक्राफ्ट है वो वहाँ पे भेजा और फ्रेश वाटर वहाँ पे पहुँचाया। अर्थक्वेक आया नेपाल के अंदर में, हमने हमारे जो एयरक्राफ्ट से वहाँ भेजे, तो इससे एयरफोर्स से हम अपनी सॉफ्ट पावर भी शो करते हैं। तो एयरफोर्स को स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़रूरी है। तो कुछ दो तीन पॉइंट ही उसमें इंपॉर्टेंट थे। उसके अलावा इसमें डिटेल्स दे रखे हैं बहुत ज़्यादा, एयरफोर्स के पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट के नाम और वो, तो एक लेवल के बाद में बहुत ज़्यादा डिटेल्स हमारे काम की नहीं है। जो अगला आर्टिकल है वो असाइलम और रिफ्यूजी स्टेटस से रिलेटेड है। कंटेक्स्ट क्या है, पिछले दिनों देखिए बलूच लीडर, बलूचिस्तान के जो लीडर हैं बलूच लीडर बुगती, उन्होंने हमारे देश में इंडिया में असाइलम मांगा।
और अभी देखिए हमारी कोई भी यूनिफॉर्म पॉलिसी असाइलम पे नहीं है कि हम किन किन कंट्रीज किन किन लोगों को हम असाइलम प्रोवाइड करते हैं या फिर रिफ्यूजी स्टेटस प्रोवाइड करते हैं। कोई भी यूनिफॉर्म पॉलिसी हमारे पास नहीं है। और पूरे आर्टिकल का क्रक्स यही निकलता है कि कोई यूनिफॉर्म पॉलिसी होनी भी नहीं चाहिए। इसमें हमें डिस्क्रिशन यूज होना चाहिए। डिस्क्रिशन यानी हमें हमारी मर्जी इस्तेमाल करनी चाहिए। जब हम, हम हमारी मर्जी होगी तब हम, हम किसी को असाइलम प्रोवाइड करेंगे, यानी हमारे फ़ायदे के हिसाब से। पिछली सर्दियों में लास्ट विंटर में भी तीन प्राइवेट बिल आए और एक बिल तो शशि थरूर ने पेश किया था कि यूनिफॉर्म पॉलिसी होनी चाहिए यानी असाइलम पे, लेकिन वो तीनों रिजेक्ट हो गए। क्यों? क्योंकि देखिए शशि थरूर ने जो बिल पेश किया था वो तो ईयू बेस्ड था, यानी यूरोपियन यूनियन की तरह बहुत रिजिड व्यू रखा गया था कि यानी बहुत कम लोगों को असाइलम देना है उस बिल के हिसाब से, तो वो भी रिजेक्ट हो गया। तो उन, उस उन बिल्स के हिसाब में तो बुगती को जो बलूच लीडर है उनको दिया ही नहीं जा सकता था असाइलम। और देखिए रिफ्यूजी अलग चीज़ है, असाइलम अलग चीज़ है। और इंटरनेशनल जो लॉ है वो रिफ्यूजी सेफ्टी को तो डेफिनेटली रिकॉग्नाइज करता है, और इंडिया भी कमिटेड है। इंडिया भी कहता है कि हाँ भाई रिफ्यूजी तो स्टेटस हम देंगे अगर जो भी विपत्ति में होगा, लेकिन असाइलम एक अलग चीज़ है। असाइलम का जो मतलब निकलता है उसका संबंध तो देखिए प्रोटेक्शन से है, यानी असाइलम जो नहीं उनको सिक्योरिटी की जरूरत होती है। और रिफ्यूजी तो एक बहुत ज़्यादा नैरो टर्म है, काफ़ी विवादित टर्म है, लेकिन एक नैरो टर्म है। यूएन की डेफिनेशन 1951 के हिसाब से तो इसका link persecution on the basis of racial racial के हिसाब से, रेस के हिसाब से, religious, national, social, political grounds पर, तो एक नैरो डेफिनेशन है। असाइलम का जो है स्कोप बहुत ज़्यादा है। तो इंडिया ने जो यूएन की डेफिनेशन को रिजेक्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि देखिए इसके हिसाब से तो बहुत कम लोगों को रिफ्यूजी स्टेटस दिया जा सकता है। और इवन अफ्रीका ने भी उन्नीस सौ उनहत्तर में अपनी अपनी खुद की डेफिनेशन दी रिफ्यूजी की और यूएन की डेफिनेशन को रिजेक्ट कर दिया। और ईयू ने भी जब देखिए ईयू को भी तब समझ में आया जब बाल्कन्स में कन्फ्लिक्ट हुए। बाल्कन्स में कन्फ्लिक्ट हुए तो उन्होंने माना कि इस बेसिस पे बहुत से बेसिस होते हैं, यानी जब जनता भागती है, अब देखिए ईरान, इराक और सीरिया से जनता भाग रही है तो किसी रेस रिलीजन के हिसाब से जनता नहीं भागती है, सारी की सारी जनता भागती है। यानी रिफ्यूजीज़ का जो खतरे से भागते हैं उनका ना तो कोई धर्म होता है ना कोई जात होती है, वो बस खतरे से भागते हैं, अपनी जान बचाने के लिए भागते हैं। और यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन कमीशन जो है उन्होंने भी माना कि ये डेफिनेशन है वो नैरो डेफिनेशन उसके बाद में रिफ्यूजी की प्रोटेक्शन को तो इंटरनेशनल लॉ रिकॉग्नाइज करता है, जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया, लेकिन वो यह भी रिकॉग्नाइज करता है कि टेररिस्ट को नहीं वो एक्सेप्ट कर सकते। आप ध्यान से सुनिएगा, एक इंपॉर्टेंट बात है। रिफ्यूजी को तो सब देश मानते हैं कि हाँ रिफ्यूजीज को बचाया जाना चाहिए, लेकिन वो अगर वो रिफ्यूजी अगर टेररिस्ट हैं तो उनको नहीं बचाया जा सकता। तो होता क्या है, सारे के सारे कंट्रीज इसका मिसयूज करते हैं, सारे के सारे कंट्रीज अपने जो पॉलिटिकल डिसिडेंट्स होते हैं उन पर टेररिस्ट के चार्जेस लगा देते हैं, तो इसलिए दूसरे देशों को उनको शरण देने में काफ़ी मुश्किल आती है। अब देखिए, आप, आप पाकिस्तान का केस देख लीजिए, बुगती अब एक पॉलिटिकल डिसिडेंट है, लेकिन पाकिस्तान ने इन पर टेररिज्म के चार्जेस लगा रखे हैं। तो दूसरे देश आसानी से इनको एक्सेप्ट नहीं कर सकते, क्योंकि यह रूल है कि आप टेररिस्ट को नहीं एक्सेप्ट कर सकते, टेररिस्ट को नहीं आप असाइलम दे सकते। उसके बाद में <clears throat> अब देखिए लैटिन अमेरिका और अफ्रीका अमेरिका, अफ्रीका में भी काफ़ी सारे हुए। लैटिन अमेरिका में तो देखिए काफ़ी सारे लोगों को असाइलम दिया गया। और लैटिन अमेरिका में होता क्या था, कूप हो जाता था, कूप होता था, गुरिल्ला वार होता था, तो काफ़ी you can say that after nineteen fifties बहुत सारे लीडर्स को कूप यानी जिन्होंने किया उनको असाइलम दिया एक दूसरे देशों ने, और इवन जो गुरिल्ला वार लड़ रहे थे मिलिटेंट्स उनको भी असाइलम दिया गया। अफ्रीका में भी ऐसे ही होता था। अफ्रीका में जब अपार्थाइड मूवमेंट यानी ब्लैक लिबरेशन मूवमेंट चल रही थी तो जो लोग थे यहाँ से वहाँ भाग जाते थे, यानी ब्रिटिश के खिलाफ में जो लड़ रहे थे, कॉलोनीज के खिलाफ में जो लड़ रहे थे, उनको एक दूसरे देशों ने अफ्रीका में एक दूसरे कंट्री को वहाँ पे असाइलम दिया। और असाइलम लेने के लिए पर्टिकुलर कंट्रीज पे आने की भी जरूरत नहीं है। आप देख लीजिए जूलियन असांजे जो विकीलीक्स के ओनर हैं, इन्होंने इक्वाडोर में असाइलम लिया हुआ है, लेकिन इक्वाडोर कंट्री में वो अभी तक गए गए भी नहीं है। लंदन में जो इक्वाडोर की एम्बेसी है पिछले तीन चार साल से वो वहीं उस एम्बेसी में ही है, यानी इक्वाडोर ने उन्हें असाइलम दिया हुआ है, लेकिन इक्वाडोर ने अपनी एम्बेसी में उन्होंने उन, उनको असाइलम दिया हुआ है, यानी इक्वाडोर में अभी तक वो गए भी नहीं है। कहने का मतलब ये है कि असाइलम लेने या देने के लिए उनकी पर्टिकुलर देश की टेरिटरी पर जाने की भी आवश्यकता नहीं है। असाइलम जो है वो पॉलिटिकल रीजन से दिया जाता है, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। असाइलम जो है वो एक पॉलिटिकल रीजंस के हिसाब से दिया जाता है और रिफ्यूजी है वो ह्यूमैनिटेरियन रीजंस के हिसाब से दिया जाता है। अब देखिए असाइलम और एक्स्ट्राडिशन में भी एक तरह का जो डिफरेंस है। एक्स्ट्राडिशन है वो सब तरह से दिया जा सकता है, यानी देखिए दो देशों के बीच में एक एक्स्ट्राडिशन संधि होती है, यानी इंडिया मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए अब इंडिया और थाईलैंड के बीच में एक एक्स्ट्राडिशन जो है संधि है, यानी इंडिया का क्रिमिनल अगर थाईलैंड में पकड़ा जाएगा, आप थाईलैंड की जगह इंडोनेशिया मान लीजिए, थाईलैंड और इंडोनेशिया में एक्स्ट्राडिशन मान लो संधि है मान लीजिए आप, तो देखिए अब छोटा राजन को पकड़ा है इंडोनेशिया पुलिस ने, वहाँ पे छोटा राजन, दोनों के देशों में अगर एक्स्ट्राडिशन संधि है तो एक्स्ट्राडिशन संधि के अनुसार में जो इंडिया का क्रिमिनल है छोटा राजन, इंडोनेशिया उसको इंडिया को सौंप देगा, यानी एक एक्स्ट्राडिशन के अनुसार ये होता है। अगर देखिए अगर वो पॉलिटिकल प्रिजनर है, पॉलिटिकल प्रिजनर है तो अगर दोनों देशों के बीच में एक्स्ट्राडिशन संधि है तो भी वो उसको नहीं सौंपेंगे। यानी पॉलिटिकल प्रिजनर अगर देखिए एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कुछ भी, अगर इंडिया का कोई पॉलिटिशियन इंडिया से भाग जाता है, अगर वो इंडिया अगर और प्रेजेंट जो गवर्नमेंट है उस पर चार्जेस लगाती है कि इसने राजद्रोह किया यानी देश के साथ गद्दारी की है, कल को वो इंडोनेशिया में जाकर छुप जाता है तो यह इंडोनेशिया की मर्जी रहेगी क्या क्या वो उस पॉलिटिकल प्रिजनर को इंडिया को सौंपे या नहीं सौंपे। यानी एक टेररिस्ट को सौंपना तो पड़ेगा एक्स्ट्राडिशन के अनुसार में, लेकिन पॉलिटिकल प्रिजनर को सौंपना या नहीं सौंपना वो दूसरे देश की मर्जी रहेगी। तो यह एक्स्ट्राडिशन में एक्सेप्शन होता है कि पॉलिटिकल ऑफेंसर जो होते हैं उसको सौंपे या नहीं सौंपे।
अब इंडिया इसी इसी एम्बिग्यूटी को यानी संदिग्धता को यूज़ कर सकता है कि बुगती को शेल्टर देने में। यानी पाकिस्तान तो उससे कहता है कि वो एक एक टेररिस्ट हैं, लेकिन इंडिया कह सकता है कि वो एक टेररिस्ट ना होकर एक पॉलिटिकली प्रिजनर है, यानी पॉलिटिकली ऑफेंडर आप उसे कह सकते हैं। इससे पहले भी इंडिया ने इस तरह की चीज़ को यूज़ किया है। 1959 में इंडिया ने दलाई लामा को वहाँ यानी इंडिया में असाइलम दिया और इंडिया ने इनको रिफ्यूजी नहीं कहा, इंडिया ने कहा कि दलाई लामा हमारे ऑनर्ड गेस्ट हैं। अब देखिए इंडिया ने काफ़ी समय से इंडिया जो तिब्बतियन और दूसरे कहीं से भी जो परसिक्यूट यानी उनको ओप्रेस किया जाता है, दबाया जाता है, इंडिया इनको इस टाइप के लोगों को शरण देता है। और अब ये क्रक्स ये निकलता है, देखिए अब कहते हैं कि जो ला है, कानून है, इस मामले में कोई ज़रूरी नहीं कि एक यूनिफॉर्म होना चाहिए, यानी यह अलग अलग तरह के लोगों के साथ अलग अलग तरह से डील किया जाना चाहिए। यानी कोई अगर इंडिविजुअल हमारे देश में असाइलम मांग रहा है तो उनको अलग तरह से ट्रीट किया जाए, अगर कोई ग्रुप मांग रहा है तो उसको अलग तरह से ट्रीट किया जाए, अगर किसी डिजास्टर में कोई असाइलम मांग रहा है तो उसको अलग तरह से ट्रीट किया जाए, क्योंकि डिजास्टर में अगर कोई असाइलम माँगता है वो तो सिर्फ एक ट्रांजिशन के लिए आमतौर पर मांगा जाता है। और दूसरा देखिए, कोई भी हो अलग अलग तरह से इसका इंटरप्रिटेशन होना चाहिए अपने फ़ायदे के हिसाब से, चाहे कोई भी ला हो, कोई भी प्लेस से अगर असाइलम मांगा जा रहा है, हमें हमारा फ़ायदा देखना चाहिए। क्रक्स यही निकलता है, बार बार वही क्रक्स निकलता है कि जो पॉलिटिकल असाइलम होता है जैसे बुगती तरह का, इस ये तो डिस्क्रिशनरी होना चाहिए, यानी कोई पॉलिटिकल लीडर हमारे देश में असाइलम मांगे तो उसमें हमारी मर्जी चलनी चाहिए, उसको हम हमारे जरूरत के हिसाब से हम असाइलम दें। यानी अब सिचुएशन ऐसी है कि बुगती को असाइलम देना है तो यह हमारा इंटरेस्ट हमें देखना होगा, क्या इसके रिपरकशंस होंगे, वही मर्जी हमारी चलनी चाहिए। लेकिन अगर ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे यानी मानवीय अधिकार पर अगर कोई असाइलम माँगता है तो यहाँ जो हमारी प्रोटेक्शन है यानी रिफ्यूजी की पॉलिसी, उसको प्रायोरिटी होनी चाहिए और ये मैंडेटरी एक यूनिफॉर्म होनी चाहिए। यानी कोई मानवीय आधार पर हमारे देश में असाइलम मांगेगा तो रिफ्यूजी स्टेटस मांगेगा तो हम उसे देंगे। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा आर्टिकल था। तीन चार बातें इसमें इंपॉर्टेंट थी और आज की यही तीन चार आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। वो यह इमरान खान वाला जो आर्टिकल है वो इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स जो अब क्या चल रहा है वही है, तो पेपर में इसका यूज़ होगा नहीं। थोड़ा बहुत जो था यानी पाकिस्तान में मल्टीपल सेंटर्स ऑफ पावर हैं, वो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था थर्टी अक्टूबर वाली में। जितना इंपॉर्टेंट था वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। So thanks thanks very much for listening.